आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों हमारा प्रश्न इस प्रकार से है, कहता है कि निम्नलिखित यौगिकों में क्षारकता का क्रम है। हमें दोस्तों ये चार यौगिक दिए गए हैं, हमें इनमें क्षारकता के क्रम को बताना है, क्षारकता के क्रम को बताना है। अब बात करते हैं हम अपने उत्तर की दोस्तों, और अगर क्षारकता के क्रम की बात करें तो जो क्षारकता दोस्तों होती है वो निर्भर करती है दोस्तों नाइट्रोजन पर उपस्थित उपस्थित इलेक्ट्रॉन घनत्व के, ठीक है, इलेक्ट्रॉन घनत्व के, ठीक है, जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन घनत्व होगा उतना ज़्यादा नाइट्रोजन जो होगा वो क्षारक होगा। पहले विकल्प की बात करें C S three C double बंध, यहाँ पर एन एच टू है दोस्तों, एन एच टू है दोस्तों, ठीक है, एन एच टू है दोस्तों। अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर, अगर दोस्तों हम बात करें दोस्तों यहाँ पर अगर हम यहाँ पर अगर हम बात करने की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो एन पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन घनत्व है वो दोस्तों इस तरफ चला जाता है, मतलब यहाँ पर जो उपस्थित इलेक्ट्रॉन युग्म है वो अनुनाद कर जाता है। अनुनाद के कारण दोस्तों यहाँ पर इसकी जो क्षारकता है घट जाती है, अनुनाद कर जाता है दोस्तों, ये इलेक्ट्रॉन युग्म दोस्तों जो होता है अनुनाद करता है तो दोस्तों क्षारकता इसकी घट जाती है, क्षारकता घट जाती है, ठीक है, इसकी क्षारकता दोस्तों घट जाएगी। यहाँ पर दोस्तों एन पर धनायन होगा क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन है इसके, चार बंध है इसके पास, ठीक है, इसकी क्षारकता घट जाती है। अब दूसरे विकल्प की बात करें, इस प्रकार से दिया गया है, यहाँ पर एन है दोस्तों, यहाँ पर एन एच है, ठीक है, यहाँ पर द्विबंध बना है दोस्तों। इसमें क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ये एन का इलेक्ट्रॉन युग्म दोस्तों इधर इलेक्ट्रॉन देता है और इस एन पर इलेक्ट्रॉन के घनत्व को बहुत बढ़ा देता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर द्विबंध आता है, यहाँ ऋणायन आ जाता है, यहाँ पर धनायन। दोस्तों अगर एन पर ऋणायन आ जाता है तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन घनत्व जो है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन घनत्व है वो दोस्तों बढ़ जाता है, इलेक्ट्रॉन घनत्व बढ़ जाता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन घनत्व बढ़ जाता है क्योंकि एन पर ऋणायन आया है। तो दोस्तों जो ऋणायन है, ऋणायन के कारण ही इलेक्ट्रॉन घनत्व बढ़ जाता है। तीसरे की बात करें दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है इस प्रकार से दोस्तों एन एच एन, यहाँ पर धनायन पहले से ही है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन युग्म है दोस्तों। तो अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर दोस्तों, तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन भी होगा दोस्तों, यहाँ पर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन भी होगा, ठीक है। अब दोस्तों अगर इसकी क्षारकता की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर ये उदासीन ही रहेगा क्योंकि अगर इधर अनुनाद कराते भी हैं इसको तो दोस्तों ये इलेक्ट्रॉन उधर जाएंगे, उधर जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर एन एच पर धनायन आ जाएगा और ये दोस्तों एन एच होकर उदासीन हो जाएगा। मतलब दोस्तों ये, ये दोस्तों इलेक्ट्रॉन युग्म दोस्तों यहाँ पर उदासीन है, ठीक है, उदासीन रहते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा होगी क्योंकि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन युग्म है वो अनुनाद तो करते हैं लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन युग्म बने रहेंगे। एक से अनुनाद करते हैं दूसरे पर आ जाते हैं, ठीक है, एक से अनुनाद करते हैं दूसरे पर इलेक्ट्रॉन युग्म आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित है। अब बात करते हैं चौथे की दोस्तों, यहाँ पर एक एन एच टू दिया गया है दोस्तों, यहाँ पर इस प्रकार से डबल बंद एन एच, यहाँ पर एन एच टू। दोस्तों क्या होता है, यहाँ पर ये भी दोस्तों यहाँ पर अनुनाद करता है, इस पर ऋणायन लाता है, ये भी दोस्तों अनुनाद करता है, इस पर ऋणायन लाता है। तो अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर अगर इस समय यहाँ पर एन एच और दोस्तों ये भी अनुनाद करता है यहाँ पर, तो दोस्तों यहाँ पर दो ऋणायन आ सकते हैं। दोस्तों अगर दो ऋणायन आ जाएंगे दोस्तों तो इसका इलेक्ट्रॉन घनत्व जो होगा दोस्तों, घनत्व सबसे अधिक होगा, सबसे अधिक होगा, सबसे अधिक होगा इसका इलेक्ट्रॉन घनत्व। तो अगर क्षारकता की बात करें तो चौथा सबसे अधिक क्षारक होगा, उसके बाद दोस्तों आएगा दूसरा जहां पर इलेक्ट्रॉन घनत्व तो बढ़ जा रहा था, ठीक है, उसके बाद दूसरा आएगा दोस्तों, उसके बाद तीसरा आएगा जहां पर केवल इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित था, और अंत में पहला आएगा जहां पर दोस्तों इलेक्ट्रॉन युग्म भी नहीं उपस्थित था। जो क्षारकता का क्रम होगा वो इस प्रकार से होगा, इस प्रकार से क्षारकता का क्रम होगा। आशा करूंगा आपको हमारा क्षारकता का क्रम बहुत अच्छे से समझ आया होगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।